आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप जानते ही हैं कि YouTube अपने जो भी क्रिएटर्स हैं उनके लिए नए नए यहाँ पर अपनी YouTube एप्लीकेशन के अंदर ऑप्शन लॉन्च करता रहता है। जैसे कि YT studio में एक न्यू ऑप्शन लॉन्च कर दिया है, जो कि चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये प्लस का आइकन देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब इस प्लस के आइकन में आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको मिल जाता है डायरेक्ट डैशबोर्ड का ऑप्शन, ठीक है। इस प्लस के आइकन पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो इससे यह है कि आप यहाँ पर डायरेक्ट ही अपनी वीडियोस को या फिर फोटोज़ के लिए अपलोड कर सकते हैं। ये ऑप्शन इसके अंदर बहुत ही अच्छा ऑप्शन दिया गया है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर अपनी फ़ोटो और आपको यहाँ पर एल्बम देखने को मिल जाती है। तो जो भी आपकी एल्बम में यहाँ पर वीडियो है वो आप यहाँ से डायरेक्टली अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे, यहाँ से अपनी वीडियो सिलेक्ट करेंगे, माय फर्स्ट वीडियो इस तरीके से मैंने यहाँ पर लिख दिया है। इसी के साथ में आप यहाँ पर प्राइवेट कर सकते हैं या फिर अनलिस्टेड कर सकते हैं अपनी वीडियो, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर शेड्यूल का ऑप्शन मिल जाएगा, आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पर शेड्यूल भी करके रख सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर अभी कुछ नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ मैं यहाँ पर अनलिस्ट जो कि अनलिस्टेड ही रहने देता हूँ। उसके बाद मैं इसे सिंपली बैक करूँगा। आपको यहाँ पर जो कि रिलेटेड देखने को मिल रहा है वीडियो, ठीक है। अगर आपकी यहाँ पर ऑडियंस के हिसाब से आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, जिस तरह आप यहाँ पर अपने डैशबोर्ड से वीडियो को अपलोड करते हैं क्रोम में जाकर, ठीक है, उसी तरीके से आप यहाँ पर भी कर सकते हैं। यहाँ पर मिल जाता है रिलेटेड वीडियो, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, ठीक है। तो कौन सी वीडियो है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, यानी कि कौन सी वीडियो से रिलेटेड है, ठीक है, तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर शॉर्ट मैक्स कर सकते हैं। इसी के साथ में कमेंट्स के लिए ऑन और ऑफ भी यहाँ पर रख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि जो आप कमेंट हैं आप यहाँ पर नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पर कमेंट्स के लिए ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये इसके अंदर एक न्यू ऑप्शन आया है और यहीं से ही आप वीडियो के लिए यानी कि अपलोड भी कर सकते हैं। तो ये इसके अंदर काफ़ी अच्छा ऑप्शन दिया गया है और ये ऑप्शन अभी तक नहीं आपको मिला है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा कि आप किस तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है कि आपको जाना है यहाँ पर प्ले स्टोर में, ठीक है। प्ले स्टोर में आपको लिख देना है YT studio, तो यहाँ पर आपको अपडेट कर लेना है अगर आपकी एप्लीकेशन अपडेट मांग रही है तब, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी YT studio में ये ऑप्शन लेकर आ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियोस को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस।